Hello learners, welcome to your channel. Previous year universal human value and professional ethics से क्वेश्चन पूछा गया था describe Space यानी कि शून्य। तो क्या इसका सजेस्टेड आंसर हो सकता है, प्रोबेबल आंसर हो सकता है, हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि नेचर में आपने चार ऑर्डर पढ़े हैं, मटेरियल ऑर्डर, प्लांट या बायो ऑर्डर जिसको प्राणिक ऑर्डर भी कहते हैं, एनिमल ऑर्डर और ह्यूमन ऑर्डर। तो ये चारों ऑर्डर क्या है, यूनिट्स हैं। Units mean something that is limited in size. इनकी एक कुछ ना कुछ साइज़ होती है, कोई बहुत बड़ा होगा, कोई बहुत छोटा होगा, ये बाउंडेड होते हैं सिक्स साइड से। तो ये क्या है, यूनिट्स हैं। लेकिन रियलिटी में एक और चीज़ ऐसी एग्जिस्ट करती है जिसके बारे में हम एक्सप्लोर नहीं करते, हमने पढ़ा नहीं है, उसी को क्या कहते हैं, Space यानी कि शून्य। Space क्या हो गया, Space मीन शून्य, which exist everywhere all around us, यानी कि Space या शून्य जो है वो क्या है, वो एक ऐसी चीज़ है, ऐसी रियलिटी है जो कि हर जगह एग्जिस्ट करती है चारों तरफ हमारे। One can not touch it और स्मेल it, space को ना ही कोई टच कर सकता है ना ही स्मेल कर सकता है। One can normally see through it, इससे देखा जा सकता है। अब सपोज करिए कि आपसे पूछा जाए कि इस वक्त आपके और मोबाइल के बीच में क्या है, तो आप क्या कहेंगे कि कुछ नहीं है, एक एम्प्टी Space है। तो जी हाँ, वही एम्प्टी Space ही क्या कहलाता है, Space यानी कि शून्य, जिसमें जिसके थ्रू आप देख सकते हैं। हमारे और आपके मोबाइल के बीच में क्या है, Space है, उसी को हम क्या कहते हैं, शून्य कहते हैं, और उसके थ्रू हम क्या कहते हैं, देखते हैं। तो Space क्या हो गया, Space is unlimited, यानी कि इसकी कोई लिमिट नहीं है, अनलिमिटेड है, हर जगह है। ऑल परवेडिंग, सर्वव्यापी, यानी कि हर जगह अवेलेबल है। नो एक्टिविटी, इसमें कोई एक्टिविटी नहीं होती है। कांस्टेंट एनर्जी, इसकी एनर्जी कांस्टेंट रहती है। ट्रांसपेरेंट है, आप इसके थ्रू देख सकते हैं। And the self organisation is available in space, यानी कि Space में कोई भी अपने आप को ऑर्गेनाइज किसी भी तरीके से कर सकता है। तो space is unlimited, all pervading, no activity, constant energy, transparent and self organisation is available in space. Every unit of all four order, every unit of all four order यानी कि material order, plant bio order, animal order और ह्यूमन ऑर्डर, जो कि यूनिट्स हैं वो सभी कहाँ एग्जिस्ट करती हैं, Space में ही एग्जिस्ट करती हैं। आप, हम, एनिमल, प्लांट, ये सभी चीज़ें जो एटम मॉलिक्यूल्स हैं, सब चीज़ें एग्जिस्ट कहाँ करती हैं, Space में एग्जिस्ट करती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि अभी हमने आपसे पूछा कि what is between you and your mobile, तो your answer will be nothing और एम्प्टी Space, यानी कि कुछ नहीं है, खाली जगह है, कुछ नहीं है हम, हमारे मोबाइल के बीच में, तो उसी को हम Space कहते हैं। नथिंग यानी कि शून्य, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, Space को शून्य, नथिंग, कुछ नहीं है, यानी कि शून्य है। सन इज Space, आप कहते हैं, पढ़ते हैं कि Space में क्या है, तो सन कहाँ है, Space में है। मून कहाँ है, Space में है। अर्थ कहाँ है, Space में है। एक दूसरे का आप देखिए ट्रांसपेरेंट होते हैं, आप अर्थ से सन को देख सकते हैं, अर्थ से मून को देख सकते हैं, अर्थ से स्टार्स को देख सकते हैं, तो ट्रांसपेरेंट है। ऑल परवेडिंग, हर जगह है, आपके मोबाइल के बीच में है, आपके घर के बीच में है, एक घर से दूसरे घर के बीच में है, यानी कि हर जगह ये अवेलेबल है Space. तो इसलिए क्या है, ये अनलिमिटेड है, परवेडिंग है, कोई एक्टिविटी नहीं होती है, स्थिर होता है, कांस्टेंट एनर्जी, इसकी एनर्जी कांस्टेंट होती है, ट्रांसपेरेंट होता है और सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि Space में कोई भी अपने आप को किसी भी तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकता है। तो ये कहलाता है Space यानी कि शून्य। तो आपको ये अगर क्वेश्चन आता है तो आपको इस तरीके से आंसर लिखना होगा। तो सजेस्टेड आंसर है। तो wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.